Hello everyone, welcome to Competitive Exams Tech Prep. मेरा नाम पुष्पांजलि है और आज की इस वीडियो में मैं डिस्कस करने जा रही हूँ P H P के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस का सोल्यूशन पार्ट टू। ये पार्ट टू है, पार्ट वन हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। दे हम जानते हैं कि हम देख रहे हैं यूनिट वाइज सारे सोल्यूशंस को, तो यूनिट वन जो है हम पार्ट वन में कवर कर चुके हैं। P H P के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस का पार्ट टू वीडियो है ये, और यहाँ पे हम यूनिट टू के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस का सोल्यूशन डिस्कस करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, अभी तक आप मेरे चैनल पर जुड़े नहीं हैं तो जुड़ जाइए, कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब और बेल बटन को प्रेस कर दीजिए, जिससे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे और ऐसी यूजफुल वीडियोस आप देख पाएँ। आप मुझे Telegram पे ही फॉलो कर सकते हैं, जहाँ पे मैं नोट्स प्रोवाइड करती हूँ। लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहाँ से चेक करके ज्वाइन कर सकते हैं। आप पूरी प्लेलिस्ट को भी एक्सेस कर सकते हैं, जो कि आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से आप चेक करके देख सकते हैं। वहाँ पे आपको सारी वीडियो सीक्वेंशियली मिल जाएंगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम यूनिट टू, यानी आपका यूनिट टू के सॉल्यूशंस देखते हैं। क्या क्या इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, उनके क्या क्या सॉल्यूशंस बनेंगे, चलिए देखते हैं। तो सबसे पहला क्वेश्चन हमारा बन जाता है, what is MySQL language and highlight its feature and history. So MySQL language क्या है सबसे पहले पूछा जाएगा आपसे, इससे रिलेटेड आपको फीचर्स भी और हिस्ट्री भी पूछा जा सकता है। तो आपको क्या सोल्यूशन लिखना है ये देखते हैं। तो सबसे पहले MySQL language क्या है, तो MySQL language एक open source relational database management system है। जैसे कि आप R D B M S पढ़ते हैं, D B M S पढ़ते हैं, तो MySQL एक ऐसा ही ओपन सोर्स है, यानी फ्रीली अवेलेबल है, रिलेशनल डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम है। ये सबसे ज़्यादा P H P के साथ यूज़ किया जाता है, तो मोस्ट पॉपुलर डेटाबेस सिस्टम कह सकते हैं कि P H P के साथ इसको ज़्यादा यूज़ किया जाता है। MySQL जो है वो किसने डेवलप किया था, तो ओरेकल कॉरपोरेशन ने इसे डेवलप किया हुआ है MySQL language को। ठीक है, इससे हम डेटाबेस में डेटा को स्टोर करने के लिए यूज़ करते हैं। ठीक है, क्या क्या इसके फीचर्स हैं ये देख लेते हैं। तो MySQL के क्या क्या फीचर्स हैं। सबसे पहला फीचर है कि MySQL database जो है इसमें जो डेटा होता है वो हम टेबल्स के फॉर्म में स्टोर करते हैं। हम जानते हैं कि डेटाबेस के अंदर जो डेटा स्टोर किया जाता है वो टेबल्स के फॉर्म में स्टोर किया जाता है। तो टेबल्स के अंदर हम स्टोर करते हैं डेटा को रो एंड कॉलम्स के फॉर्म में। ठीक है, MySQL जो है वो एक डेटाबेस सिस्टम है जो कि कहाँ पे रन करता है, सर्वर पे रन करता है। हम जानते हैं कि जो P H P भी है वो अभी हमारा सर्वर साइड स्क्रिप्टिंग लैंग्वेज है। तो हम सर्वर पे P H P को डील करते हैं, सर्वर पे हमें कोडिंग करनी है तो P H P से करते हैं। तो जब हमें अगर सर्वर का डेटा स्टोर करना है तो हम MySQL language का यूज़ करेंगे डेटा को स्टोर करने के लिए। ठीक है, MySQL जो है वो आपका दोनों तरह के एप्लीकेशंस को सपोर्ट करता है, या चाहे वो आपका छोटा एप्लीकेशन हो या स्मॉल एप्लीकेशन हो या लार्ज टाइप के एप्लीकेशन हो, दोनों ही टाइप के एप्लीकेशन को सपोर्ट करता है।
जो MySQL है। ठीक है, MySQL हमारा फास्ट है, रिलायबल है, सबसे ज़्यादा कह सकते हैं कि ये एक ऐसा डेटाबेस सिस्टम है जो कि बहुत ईजिली आप यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, लास्ट में आप फीचर लिख सकते हैं कि MySQL जो है वो आपका कई सारे प्लेटफॉर्म पे कंपाइल किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन बनेगा आपका how to establish connection between connection to MySQL using P H P. तो MySQL से आप कैसे कनेक्शन एस्टैब्लिश करेंगे P H P का यूज़ करके? तो P H P आपको कुछ फंक्शन प्रोवाइड करता है, तो आप लिख सकते हैं कि P H P जो है एक फंक्शन प्रोवाइड करता है MySQL connect function. ठीक है, कौन सा? MySQL connect function आपको प्रोवाइड करता है, जिससे आप क्या करते हैं, डेटाबेस कनेक्शन को ओपन करते हैं। ठीक है, यानी डेटाबेस कनेक्शन को एस्टैब्लिश करते हैं। ये जो फंक्शन है वो सिंगल पैरामीटर लेता है और ये जो पैरामीटर है वो आपका MySQL connect function return करता है, वो आपका पैरामीटर इसमें स्टोर होता है। ठीक है, आप इस कनेक्शन को डिस्कनेक्ट भी कर सकते हैं जब भी आप चाहें। तो MySQL database से जो आपका कनेक्शन इस्टेब्लिश हुआ है उसको आप वापस से डिस्कनेक्ट कर सकते हैं। इसके लिए आप क्या फंक्शन यूज़ करेंगे, MySQL close function को यूज़ करेंगे। क्या कोडिंग हो जाएगी इसकी, तो आपको जनरली आपको क्या करना है, P H P का जो नॉर्मल कोड लिखते हैं आप उस तरह से लिखना स्टार्ट करेंगे। तो P H P का क्लोज जो आपका स्टार्टिंग टैग है एंड एंडिंग टैग लगाएंगे। Then आपको क्या लिखना है, सर्वर का नाम क्या होगा, जनरली आप लोकल होस्ट ही लिखते हैं। ठीक है, यूज़र नेम, आप यूज़र नेम डाल देंगे, then password डाल देंगे। अब आपको कनेक्शन को स्टैब्लिश करना है, तो कनेक्शन को स्टैब्लिश करने के लिए आप कौन वेरिएबल को यूज़ करेंगे। कॉन is equal to आपको लिखना है न्यू एंड then आपको लिखना है My S Q L I function. My S Q L I function के अंदर आपको पैरामीटर्स लिखने हैं server name, user name and password. ठीक है, तो ये तीनों आप लिख लेंगे। उसके बाद आपको क्या करना है, कनेक्शन को चेक करना है कि प्रॉपरली आपका कनेक्शन हुआ है कि नहीं हुआ है। तो for checking the connection if connection is successful और नॉट, तो आपको क्या करना है, यहाँ पे if function का यूज़ करेंगे। कौन वेरिएबल को हम चेक करेंगे कि कनेक्शन में कोई एरर तो नहीं है। अगर एरर है तो कनेक्शन फेल हो जाएगा, अगर ऐसा नहीं है तो आप लूप के बाहर आ जाएंगे, यहाँ पे इफ के बाहर आ जाएंगे कंडीशन के। Then आप यहाँ पे सक्सेसफुली प्रिंट करा देंगे कि कनेक्टेड सक्सेसफुली। ओके, तो ये आपको कोड लिखना होगा जब भी आप कनेक्शन एस्टैब्लिश करने का आपको अगर क्वेश्चन आ जाता है तो। ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ जाते हैं। थर्ड क्वेश्चन हमारा बनता है what do you understand by database, यानी डेटाबेस से आप क्या समझते हैं and how can it be created using MySQL. यानी आपको पूछा जाएगा क्वेश्चन कि डेटाबेस क्या है, डेटाबेस से आप क्या समझते हैं और MySQL का यूज़ करके आप डेटाबेस को कैसे क्रिएट करेंगे। तो आप कैसे क्रिएट करेंगे, तो आपको लिखना है the MySQL create database statement, यानी MySQL create database statement जो है वो हम यूज़ करते हैं जब भी हमें कोई भी नया डेटाबेस क्रिएट करना हो तो। यानी अगर आपसे कहा जाए कि आपको नया डेटाबेस क्रिएट करना है तो कौन सा सिंटेक्स लिखेंगे, MySQL create database statement लिखेंगे। ठीक है, ये आपको क्या करेगा, डेटाबेस नेम आपको यहाँ पे स्पेसिफाई करना पड़ेगा और कुछ ऑप्शनल सेटिंग भी आपको करनी पड़ेंगी, जैसे कि क्या कैरेक्टर सेट आप लिखना चाहते हैं, क्या कोलेशन होगा उसका। इसको करने के बाद आपको डेटा सेट डेटाबेस को आपको जो है इंश्योर कर लेना है कि यहाँ पे आपका डेटाबेस में डेटा स्टोर हो रहा है, मैनेज हो रहा है कि नहीं हो रहा है। ठीक है, तो कैसे लिख मैं कैसे इसको हम करेंगे चेक, तो आपको सिंटेक्स लिखना है। सिंटेक्स क्या लिखना है, create database if not exist, क्या लिखना है, create database if not exist name of database, then आपको लिखना है कैरेक्टर सेट और name of character set and collate यानी number of name of collation. ठीक है, तो इन सारे में का मतलब क्या हुआ, इनका सिंटेक्स का मतलब क्या हुआ, तो आप देखिए यहाँ पे जो आपका लिखा है क्रिएट डेटाबेस के बाद नेम ऑफ डेटाबेस, यानी यहाँ पे आपको सिंपली आपको समझ में आ रहा है डेटाबेस जो भी आप क्रिएट करेंगे उस डेटाबेस का नाम लिखेंगे। उसके बाद if not exist का क्या मतलब है, ये आपका ऑप्शनल होता है if not exist. इसका मतलब क्या है कि आप यहाँ पे अगर डेटाबेस का नाम सेम डाल देते हैं तो आपका अगर कोई एरर आनी होगी तो वो एरर जो है वो आपकी रिमूव हो जाएगी। उस एरर से बचने के लिए आप यहाँ पे लिख रहे हैं if not exist, यानी सेम नेम का अगर डेटाबेस आप लिख भी देते हैं तो वो आपका एरर वहाँ पे रिमूव हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद आपको पता है यहाँ पे नेम ऑफ कैरेक्टर सेट, यानी आपके डेटाबेस के अंदर नेम ऑफ कैरेक्टर सेट क्या होगा, फिर आपका कोलेशन का नाम क्या होगा, ये आप यहाँ पे लिख सकते हैं। ये दो ये भी दोनों ऑप्शनल होते हैं। ठीक है, तो ये तीन आपके क्वेश्चंस इंपॉर्टेंट हैं यूनिट टू के अंदर। ठीक है, तो ये हम बात कर रहे हैं सब्जेक्ट जो है हमारा web development web development using P H P subject है। तो इसके अंदर हम यूनिट टू के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हमने देख लिए। जल्द ही मैं यूनिट थ्री के इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर आऊँगी कि चूँकि आपकी जो ये वीडियो है वो बहुत बड़ी हो जाती, इस वजह से मैंने इस वीडियो में कवर नहीं किया है। नेक्स्ट वीडियो में बहुत जल्द लेकर आऊँगी। इसी तरह से प्लेलिस्ट को प्यार देते रहिए एंड thank you, आपने बहुत सपोर्ट किया है तो और आगे भी सपोर्ट करते रहिए। Thank you for watching.